Hello students, welcome to Knowledge Academy. कैसे हैं आप सभी? सर्वे भवन्तु सुखिनः की अभिलाषा रखते हुए आज का टॉपिक हम डिस्कस करेंगे। यह टॉपिक International politics से संबंधित टॉपिक है, यानी अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के संबंध में हम देखेंगे कि theories of the study of international politics क्या है तथा इसके अंतर्गत भी हम रियलिस्टिक थ्योरी यानी यथार्थवादी सिद्धांत के संबंध में डिस्कशन करेंगे। यह टॉपिक निश्चित ही एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, चाहे यूनिवर्सिटी एग्जामिनेशन हो या कॉम्पिटिटिव आस्पेक्ट हो। अतः let us study. But first of all, I would like to say that please like, subscribe, share and motivate channel for new updates. It will be beneficial for you for all important lectures of international politics. अंतर्राष्ट्रीय राजनीति से संबंधित क्वेश्चंस एग्जामिनेशंस में आ जाते हैं, या ये कहें कि इस तरह से पूछा जाता है कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के अध्ययन के विभिन्न सिद्धांतों का वर्णन कीजिए। तो इसमें जो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति से संबंधित जो सिद्धांत हैं वो आपको बताने होंगे, लेकिन उसके पहले आपको कॉन्सेप्ट क्लियर करना होगा। या पूछ लिया जाता है कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति जो है उसके संबंध में विभिन्न अध्ययन विधियों का आलोचनात्मक अध्ययन कीजिए या विवेचना कीजिए। इसके अतिरिक्त अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के विभिन्न उपागमों का संक्षेप में वर्णन कीजिए। तो इस तरह से क्वेश्चंस आ जाते हैं जिसमें आपको बताना होगा कि वास्तव में अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के जो सिद्धांत है उनका क्या अर्थ है, क्या कॉन्सेप्ट है, तथा जो भी सिद्धांत या उपागम आपसे पूछा जाता है उसके संबंध में आपको उत्तर लिखना होगा। या विभिन्न सिद्धांत यदि पूछ लिए जाते हैं तो आपको देखना होगा कि ये लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है या शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है, उसके अकॉर्डिंग आपको चीज़ों को लिखना होगा। लेकिन इन सभी के लिए आवश्यक है कि आपके पास तथ्य परख नॉलेज हो, ताकि आप अपनी विषय वस्तु को एग्जामिनेशंस में भली भांति प्रस्तुत कर सकें। देखिए, सब सर्वविदित है कि प्रत्येक शास्त्र के शास्त्रीय अध्ययन के लिए यानी क्लासिकल स्टडी के लिए एक निश्चित अध्ययन प्रक्रिया को डिफाइन किया जाता है, या ये कहें कि विधि निर्धारित की जाती है। और इसी तथ्य को ध्यान में रखते हुए जो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति है उसके संबंध में भी कुछ चीज़ें डिफाइन की गई हैं। इस संबंध में क्विंसी राइट ने कहा है, या ये कहें कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के सिद्धांत को समझने के संबंध में इस डेफिनेशन को समझना आवश्यक है कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के सामान्य सिद्धांत का अर्थ एक व्यापक ग्राह्य संबंध एवं संशोधित ज्ञान संरचना से है जो राज्यों के पारस्परिक संबंधों तथा विश्व परिस्थितियों को समझने, भविष्यवाणी करने, विवेचन करने, नियंत्रित करने के योगदान से संबंधित है। कुल मिलाकर इस डेफिनेशन में ये कहा गया है कि जो International politics है वो उस ज्ञान से संबंधित है या उस नॉलेज से रिलेटेड है जिसमें विभिन्न राज्यों के जो पारस्परिक संबंध हैं, विभिन्न प्रकार का जो विश्व परिदृश्य है तथा उसके आधार पर किस तरह की भविष्यवाणी की जा सकती है, इन सभी को समझने से संबंधित और नियंत्रित करने से संबंधित है। क्योंकि यथार्थ के आधार पर ही वास्तव में भविष्य को समझा जा सकता है और उसकी भविष्यवाणी की जा सकती है। इसी तरह से अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के संबंध में, इसके अध्ययन के संबंध में जो विभिन्न सिद्धांत प्रतिपादित किए गए हैं उसमें कुछ विभिन्न प्रकार के प्रमुख वर्गीकरण किए गए हैं। इनमें से मुख्यतः दो माने जाते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र की समग्र वस्तु स्थिति के आधार पर निर्धारण, और जो नेक्स्ट है वो ये है कि अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र की आंशिक वस्तु वस्तु स्थिति के आधार पर निर्धारित, निर्धारण करना। इस वर्गीकरण में भी विभिन्न प्रकार के जो कॉन्सेप्ट हैं या विभिन्न प्रकार की जो अवधारणाएँ हैं उनको सम्मिलित किया जाता है। उदाहरण के लिए मान लीजिए कि अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र की समग्र वस्तु स्थिति को समझना है तो इसके अंतर्गत यथार्थवादी तथा आदर्शवादी दृष्टिकोण को शामिल किया जाएगा। उसी तरह से जो इसकी नेक्स्ट अवधारणा है कि अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र की आंशिक वस्तु स्थिति है तो इसको समझने के लिए शक्ति संतुलन, नीति निर्धारण, खेल सिद्धांत, विभिन्न प्रकार के जो दृष्टिकोण हैं उनको निर्धारित किया जाएगा या ये कहें कि उनके अध्ययन को इसमें शामिल किया जाएगा। लेकिन यहाँ पर आज हम यथार्थवादी सिद्धांत के संबंध में डिस्कस करेंगे और जो ये यथार्थवादी सिद्धांत है ये वास्तव में अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र की समग्र वस्तु स्थिति को समझने के संबंध में देखा समझा जाता है तथा इसके अध्ययन के लिए कहीं ना कहीं यथार्थवादी तथा आदर्शवादी दोनों ही दृष्टिकोण को शामिल शामिल किया जाता है। Realistic theory of international politics यानी अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का जो यथार्थवादी सिद्धांत है वह वास्तव में कब विकसित हुआ, तो ऐसा विद्वान मानते हैं कि अठारहवीं शताब्दी तथा उन्नीसवीं शताब्दी के समय में इसकी अवधारणा विकसित हुई, यह कॉन्सेप्ट अस्तित्व में आया और सेकेंड वर्ल्ड वार यानी द्वितीय विश्व युद्ध के पश्चात भी इसको विकसित करने का या विकसित होने का श्रेय दिया गया है। अब इसकी मान्यताओं यानी अजम्पशंस के संबंध में यदि हम डिस्कस करें तो यथार्थवादी जो सिद्धांत है, जैसा कि इसके नाम से ही स्पष्ट है कि यथार्थवाद पर आधारित है, यानी व्यवहारिकता पर आधारित है, कहीं भी इसमें कल्पना या किसी भी प्रकार की इमेजिनेशंस को स्थान नहीं दिया गया है। जो भी निर्णय लिए जाते हैं वो वास्तव में तथ्यों पर आधारित होते हैं, वास्तविक घटनाओं, वास्तविक परिस्थितियों, विश्व नियंत्रण के संबंध में वास्तविक अध्ययन के आधार पर इनका एनालिसिस किया जाता है। जो भी निष्कर्ष लिए जाते हैं या ये कहें कि जो भी चीज़ें डिसाइड की जाती हैं वो वास्तव में व्यवहारिक दृष्टिकोण को ध्यान में रखते हुए डिसाइड की जाती हैं। इसमें अमूर्त आदर्शों का कोई भी स्थान नहीं होता है कि जो पहले से आदर्शवादी अवधारणा है उसके आधार पर कोई निर्णय लिया जाए, ऐसा इसमें स्वीकृत नहीं किया जाता है। जो भी घटनाएँ घटित हो रही हैं उनके आधार पर तर्कसंगत निष्कर्ष निकाले जाते हैं। ऐसा विद्वानों ने माना है कि वर्तमान में यथार्थवादी दृष्टिकोण के जो जन्मदाता हैं वो मार्गेनथाऊ हैं। इस सिद्धांत के अंतर्गत शक्ति को प्रमुखता दी जाती है तथा शक्ति सिद्धांत इसीलिए इसको कहा जाता है। यानी यदि आपसे कोई पूछे कि शक्ति सिद्धांत किसे कहा जाता है तो आप कह सकते हैं कि यथार्थवादी सिद्धांत को भी शक्ति सिद्धांत कहा जाता है। इस सिद्धांत में शक्ति को प्रमुखता देने के कारण विद्वानों के द्वारा इसे शक्ति सिद्धांत स्वीकृत किया गया है। इस सिद्धांत की आधारभूत मान, मान्यता ये है कि इस संसार में जो भी चीज़ें हैं, चाहे वे अच्छाई हों, बुराई हो, नैतिकता, अनिकता, अनैतिकता, बुद्धि या ये कहें कि विवेक, अविवेक, जीवन, मृत्यु, शक्ति और युद्ध, इन सभी के मध्य निश्चित रूप से बहुत समय से अविरल संघर्ष चला रहा, चला आ रहा है। कहने का अभिप्राय है कि जहाँ पर अच्छाई है और वहीं पर बुराई है तो इन दोनों के मध्य निश्चित ही संघर्ष होगा। नैतिकता और अनैतिकता, इन सबके मध्य संघर्ष पाया जाता है, देखा जाता है। आदर्श और यथार्थ के मध्य, सत्य और असत्य के मध्य संघर्ष की अवधारणा देखने को मिलती है। इनके पीछे जो बेसिक कॉन्सेप्ट बताया है या ये कहें कि इसके पीछे जो मूल मंत्र है वो क्या है, यानी संघर्ष की अवधारणा और शक्ति की अवधारणा क्यों विकसित की जाती है, तो ऐसा विद्वानों ने या पॉलिटिकल थिंकर्स ने माना है कि स्वार्थ है, लालच है, हड़पने की प्रवृत्ति है, लिप्सा है तथा शक्ति का प्रदर्शन इत्यादि है। अतः International politics को समझने के लिए यथार्थवादी सिद्धांत को भी समझना आवश्यक है तथा एग्जामिनेशंस में इससे संबंधित चीज़ें पूछ ली जाती हैं। अब ये बात और है कि वास्तव में यथार्थवादी सिद्धांत में जिस चीज़ को ग्रहण किया गया है वो सही है या नहीं है, इसके संबंध में भी आलोचनात्मक मूल्यांकन किए गए हैं और विद्वानों ने माना है कि शक्ति प्रदर्शन के स्थान पर शक्ति संतुलन करना आवश्यक है तथा यही कारण है कि यथार्थवादी सिद्धांत के विरोध में आदर्श आदर्शवादी सिद्धांत अस्तित्व में आया, क्योंकि निश्चित ही यथार्थवादी सिद्धांत को तभी संतुलित किया जा सकता था जबकि हमारे समक्ष कुछ निश्चित आदर्श हों, क्योंकि अंततोगत्वा कोई भी निर्णय लिया जाता है या किसी भी नए सत्य की, वास्तविक तथ्य की स्थापना की जाती है तो कहीं ना कहीं उसमें आदर्श का स्थान अवश्य होता है, क्योंकि इसके अलावा हमारे पास कोई अन्यत्र मार्ग नहीं है। यही कारण है कि यथार्थवादी सिद्धांत को संतुलित करने के लिए आदर्शवादी सिद्धांत की अवधारणा को अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में देखा समझा जाने लगा, जिसके संबंध में हम अगली वीडियोस में चर्चा करेंगे। That's all for today. Please take care of yourself. Thank you.